किसान भाईयों के बारे में अगर बात करें आलू की की तो आलू रुजमर्रा की खाद्यान की सामागरी में एक महत्पूनिस्थान रगती है पुरे भारत में लगबग 19 लाग हेक्टेयर 6 तरफल में आलू की खेती की जा रही है किसानों की आये को मद्दे नजर रगते हमारे भारती आलू न संधान संस्थान सिम्ला ने आलू की एक ऐसी किस्म को विक्सित किया है जो बेहत कम समय में तयार होने के साथ साथ सरवाधिक उतपादन देती है यह किस्म किसानों के लिए काफी लोग प्रे रही है आई ये विस्तार में बात करते हैं हम बात करेंगे इस किस्म की समयावध उत्पादन, बीच की मात्रा, बुआई का समय, बुआई का तरीका, फायदे, बीच की लिए आप कहां से प्राप्त करें, बीच का मूल ले, किन-किन राज्यों में इसकी बुआई की जा सकती है, और जानेंगे वीडियो के अंत में इस किसम का नाम क्या है, किसान भायों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे आगरह करूँगा कि अभी तक आपने हमारे यूटीब चैनल किसान बदलेगा को सबस्काइब नहीं किया, तो जरूर करें, क्योंकि हमारा उद्दे से किसान बदलेगा, तो देश बदलेगा, हम अपने इस यूटीब चैनल पर नई किस्मों की तथा सरवाधिक उत्पादन देने वाले किस्मों की तरह तरह की नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचाते हैं, इसलिए आप हमारे यूटीब चैनल को सबस्काइब करना बिलकुल ना बुले, आए वीडियो में आगे क्यों बढ़ते हैं, हम बात करें अगर इस किस्म की समयावदी की, तो यह किस्म बेहत सतर से नबे दिनों में तयार हो जाती है, अगर इस किस्म की उत्पादन की बात करें, तो यह किस्म तीन सो असी से चार सो कुंटल प्रती हेक्टेयर तक उत्पादन देती है, वहीं अगर इस किस्म की बीच की मातरा की बात करें तो लगभग 25 से 30 कुंटल प्रती हेक्टेर बीज की आविशकता होती है अगर बुआई की समय की बात करें तो अगर हम इसकी बुआई आप अगेती समय में करते हैं तो अगेती समय के लिए आप 15 अक्टूबर से 15 नवंबर की बीज बुआई करें वहीं अगर समय करें बात करें बुआई की तरीके की तो आप इसकी बुआई के लिए 35 से पंक्त की दूरी 50 सेंटी मीटर तथा पौधे से पौधे की दूरी लगभग 20 से 25 सेंटी मीटर रखें बात करें इस किसम के फायदे की तो यह इस किसम के प्रतिक पौधे में 5 से लगा कर लगभ पांसो ग्राम से लगाकर आप 1.2 केजी पรतिपोधा आलु प्राप्त कर सकते हैं इस किस्म में पाला वा जुलरा रुक जैसी समस्याइन नहीं उत्पन होती हैँ यह जिसम के फल स्वाद में तथा पकने में काफी अच्छे पाय गए हैं। बात करें बीच के लिए, तो बीच के लिए आप On-Line माध्यम इंडिया मार्ट या अन्य Online माध्यम का प्रियोक कर इसके बीच खरी सकते हैं। बात करें बीच के मूल की तो बीच के मूल बाजार की उपर निर्भर करता है बात करें इस किस्म की बुआई आप किन किन राज्यों में कर सकते हैं बात करें इस किस्म के नाम की तो इस किस्म का नाम कुफरी पुखराज है किसान भाईयों अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में जरूर बताएं कि इससे पहले आपने किस आलो की किस्म की बुखाई की थी और उसका उत्पादन कितना गया था अगर आप खेती बाड़ी से जुड़ी कि आपको किसी भी समास्या होते तो आप वीडियो की कमेंट करें हम आपकी पूरी मदद करेंगे मिलते हैं एक नई वीडियो में तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद